So guys अगर आप Binance से अपना पैसा अपने bank account में withdraw करना चाहते है लेकिन आपको ये डर है कि कई हमारा bank account freeze ना हो जाए क्योंकि आपको पता है P2P से अगर हम पैसे withdraw करते है तो हमारा bank account जो है वो risk पे रहता है कि हमारा bank account है वो freeze हो जाता है बहुत सारे लोगों के हुए है तो आज मैं जो ये आपका डर है वो निकाल दूँगा क्योंकि मैं आपको एक trick बताऊंगा जिससे bank account में सीधे पैसे आएंगे P2P भी नहीं करना है लेकिन आपको जो है और किसी एक application का सहारा लिना है तो दोस्तों वो क्या है तो मैं आपको बता दूँ ये जो मेरा balance है 6714 dollar okay USDT मेरे balance में है तो उसमें से मैं 1900 USDT जो है आपको withdraw करके दिखाऊंगा यहाँ पर आप देख सकते है आपको क्या करना है step by step पूर आप जो है follow करना है तो आपका जो bank account है वो risk पे नहीं रहेगा और आपका जो पैसा है वो safely आपके bank account तक पहुँच जाएगा तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको क्या करना है आपको नीचे wallet वाले option पे click करना है आप जैसे ही wallet वाले option पे click करेंगे तो यहाँ पर deposit withdraw and transfer का option है तो आपको जो है withdraw वाले option पे click करना है आप जैसे ही withdraw वाले option पे click करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से interface खुल जाएगा send usdt ओके तो यहाँ पे क्या होगा यहाँ पे जो है आपको address डालने का option आएगा ओके तो यहाँ पे आपको कौन सा address डालना है तो दोस्तो आपको जो है वजीर x में sign up करना पड़ेगा अपना account बनाना पड़ेगा अगर आपको नहीं पता है कि कैसे बनाते है तो वीडियो के description में उसका भी link में दे दूँगा वहाँ पे जाके आप वजीर x का account कैसे बनाए वो जो है देख लीजे और अपना account बना लीजे क्योंकि अगर आप Binance से पैसे withdraw करना चाहते है तो मैं तो आप इसी तरीके से पैसा हर बार withdraw कीजेगा तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते है वजीर x में आपको चले जाना है अगर आप एक बार account बनाएंगे उसके बाद यहाँ पे fund वाले option पे click कर देना है अब जैसे भी fund वाले option पे करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके से interface खुल जाएगा तो यहाँ पे क्या होगा यहाँ पे आपको एक search का option दिख रहा है तो आपको search वाले option पे click करके USDT यहाँ पे search करना है तो यहाँ पे USDT आ जाएगा उसके बाद यहाँ पे deposit वाला जो option है green color का उस पे आपको जो है click करना है तो आपके सामने कुछ इस तरीके से interface खुल के आ जाएगा यह आप देख सकते है और नीचे लिखा गया है कि भाई ERC20 ही हम जो है accept करते है ओके तो उसके बाद यहाँ पे deposit वाले option पे click करना है तो आपके सामने यहाँ पे QR code आ जाएगा और आपका address जो है वो यहाँ पे आ जाएगा मैंने blur किया है safety की वज़े से security की वज़े से तो यहाँ से आपको जो है वो जो address है वो copy कर लेना है और वो जो binance का था यहाँ पे मैंने आपको बताया send crypto वाया जो network था वहाँ पे जो है वो paste कर देना है तो यहाँ पे आप देख सकते है यह रहा binance है यह तो binance में यह जो आपने paste किया है वजी रेक्स का code वो यहाँ पे आपको paste कर देना है उसके बाद इन्होंने क्या लिखा है ERC20 हम accept करते है तो यहाँ पे network में ERC20 जो है select कर देना है amount तो मैं जो है 1900 USDT जो है यहाँ पे मैं जो है transfer करना चाहता हूँ उसके बाद यहाँ पे withdraw वाले option पे आपको simply click कर देना है यहाँ पे आपको USDT का कुछ fee जो है cut हो जाएगा तो मैंने 1900 USDT डाला है तो यहाँ पे 1893.55 USDT याने कि 6 USDT जितना जो है मेरा यहाँ पे fee कटा है लेकिन आप safe रहेंगे आपका bank account safe रहेगा इतना आप ध्यान में रखिए आगे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि confirm information order का जो है यहाँ पे एक receipt आ जाएगा आपको यहाँ पे confirm कर देना है कि 1900 USDT आप यहाँ पे transfer कर रहे है और इसकी fee जो है वो 6.4 USDT है उसके बाद यहाँ पे confirm पे click करना है तो आपके सामने यहाँ पे email verification phone number verification आ जाता है आपको पता है तो वो आप जब जो है complete करेंगे तो यहाँ पे withdraw processing यानि कि 1900 USDT आपने जो है share किये है send किये है वैसा notification यहाँ पे आपको आ जाएगा ओके यहाँ पे मैं next करूँगा तो मेरा जो balance था वो पहले आप देख सकते है 6,714-1900 USDT तो यहाँ पे आप देख सकते है 4,813.04 USDT यहाँ पे बचा है आगे मैं आपको बताऊंगा कि उसके बाद वजिर X के account में आपको जाना है fund वाले option में तो यहाँ पे आपका जो portfolio value है वो यहाँ पे दिखाएगा 1900 USDT का मतलब जितना भी rate चल रहा होगा उस हिसाब से एक USDT का उस हिसाब से आपका crypto holding कितना है वो यहाँ पे दिखाएगा और यहाँ पे portfolio value दिखाएगा लेकिन यह अभी रूपिस में convert नहीं हुए है हमें यह USDT को sell करना पड़ेगा और यहाँ पे P2P जैसा नहीं होता है आप direct वजिर X को यहाँ पे exchange कर सकते हो यह जो आपका USDT है वो तो किस तरह के से मैं आपको दिखाऊंगा पहले यहाँ पे यह जो crypto holding है वो यहाँ से हम zero करेंगे तो सारा जो value है वो यही पे दिखाएगा और उसके बाद इसको हम withdraw करेंगे तो क्या करना है तो यहाँ पे आपको fund वाले option में चले जाना है यह आपको दिख रहा है उसके बाद आपको यहाँ पे search वाले option में जाना है ओके यह रहा quick buy वाले option में जाना है sorry quick buy वाले option में चले जाना है उसके बाद यहाँ पे search करना है USDT तो आप यहाँ पे USDT आ जो है आ जाएगा उसके बाद यहाँ पे buy का option दिखेगा Okay, quick buy में search करना है USDT, उसके बाद यहाँ पे buy का option आएगा तो आपको buy वाले option पे click करना है buy के बाद जो में sell वाला option है वहाँ पे आपको switch कर लेना है, चले जाना है उसके बाद यहाँ पे आपको amount डलना है कि आप कितना अपना USDT जो है वो यहाँ पे sell करना चाहते है तो मेरा जो 1900 USDT था उसमें से 6.4 USDT जीतना cut गया तो मेरे पास इतना ही है 1893.55 ओके तो मैं जो है यहाँ पे पूरा यहाँ पे sell कर दूँगा और कितने पे, तो दोस्तों मैं यहाँ पे आपको 85 रुपे का आप एक USDT बेच रहे है एमाउंट आपका इतना है और टोटल आपका जो TDS कटके आपके बैंक अकाउन में आएगा वो 1,59,000 ओके इतना यहाँ पे आएगा 342 रुपी जितना उसके बाद यह आपको slide to confirm करना है तो आप जैसे ही slide करेंगे तो आपका जो order है वो यहाँ पे confirm हो जाएगा और वो जो है यहाँ पे आपके orders में दिखाएगा order जो है यह आप देख सकते है order वाले option में open order and past order तो यह जो है हमने sell कर दिया है यह आप देख सकते है total इतना 1,60,000 जितना हमने sell कर दिया है और यह complete भी हो गया है यह जैसे ही complete होगा और आप fund वाले option में आएंगे तो होगा क्या आपका जो holding है वो zero हो जाएगा क्योंकि आपका USDT है वो आपने sell कर दिया है तो वो सारा जो है यहाँ पे चला जाएगा ओके यहाँ पे यह जो value है इसे आप आसानी से जो है transaction and market वाला दिखेगा तो पहले हमने deposit किया था अब हम इस पैसे को withdraw करना चाहते है तो यहाँ पे withdraw वाले option पे आपको click कर देना है अब जैसे ही withdraw वाले option पे click करेंगे तो आपके सामने दो option आ जाएंगे एक instant withdrawal और एक NFT withdrawal दोनों में कुछ फर्क नहीं है यहाँ पे आप देख सकते है instant यानि कि IMPs में जो है 25 रुपे कटते है फीके और यहाँ पे NFT में 15 रुपे कटते है तो यहाँ पे आप देख सकते है आप कोई भी एक select करेंगे तो मैंने यहाँ पे कौनसा वाला select किया था यह आप देख सकते है यहाँ उपर वाला select किया था 25 रुपे जो है कटेंगे ऐसा okay IMPs है तो में मेरा यहाँ पे bank account पूरा आ गया था कि आपका जो bank account है वो यह है आप इसमें withdraw करना चाहते है के नहीं आपको एक बार जो है यहाँ पे verify कर लेना है उसके बाद आप कितना withdraw करना चाहते है तो यहाँ पे आप देख सकते है maximum one lakh per transaction और पांच लाग आप कर सकते है यानि कि आपके बाद टोटल पांच लाग रुप उसके आज आप है withdraw पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते है 15 रुपे यहाँ पे कटेंगे और 99,985 रुपे जो है हमारे bank account में आएंगे तो यहाँ पे मैंने जो है confirm पे क्लिक किया तो यहाँ पे two factor जो है verification OTP वाला भी आया था और email वाला भी आया था जो की Binance में भी रहता है वजी रेक्स में भी रहता है उसके बाद आप जैसे email वाला जो है verification करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा withdraw verification successful complete और दोस्तों 15 से 20 मिनिट के अंदर अंदर आपका जो withdraw है वो आपके bank account में आ जाएगा यहाँ पे आप देख सकते हैं उसके बाद यह जो आपका transaction है व 28,000 रह गया है यानि कि यह पैसा हमारे bank account में safely पहुच गया है तो finance से इस तरीके से जो आपको पैसे पहले वजीर एक्स में डालने है जो आपका जो मतलब holding है वो उसके बाद वजीर एक्स से पैसे जो है safely अपने bank account में लेने है तो आप safe रहेंगे P2P का कोई जंजट नहीं है हाँ थोड़ा सा फिव अगेरा कटेगा लेकिन आपको जो है थोड़ा relaxed फिल होगा कि मेरा bank account जो है वो यहाँ पे safe रहेगा यह आप देख सकते है इतना था इतना है और यह भी मैं जो है आज कल में withdraw कर लूँगा ओके तो वीडियो अच्छा लगा हो तो जल्दी मुझे comment section में बताईए और आगे मैं किस topic पर वीडियो बनाऊं finance के वो भी मुझे comment section में जरूर बताईए चैनल को subscribe बरना भी लोग भी मत भूलेगा मिलता है नाक्स वीडियो में तब तेले take care बाई जय हिन जय भारत